महाराश्ट्र बाम्बू विकास मंडर नाखपूर एथिल व्यवस्थापक संचालख टीयस के रेड़ी यानि शाष्णाचा तेहत्यस कोटी रुपयांचा गैरवापर आनि दुरुपयोक करून पैशाचा घबाड धोकाधडी केलेवाबत योग्य कारवाईची बागनी ताप शम्भू गोस्वामी यानि पत्रकार परिश्थे दोरे के लिए अंतरगर्थ एक महाराश्ट्रा बाम्बू विकास मंडर है जो की राष्ट्रिय बाम्बू मिश्यन की योजना को चला रहा है सन 2017 में बाम्बू को वन उपज की व्याख्या से बाहर निकाला गया ताकि खेती में बाम्बू को उगाया जा सके और बाम्बू पर आधारित उद्योग खड़े किये जा सके और इस माध्यम से लाखो रोजगार पैदा करने के लिए सरकार ने राष्ट्रिय बाम्बू मिशन का गठन किया 1290 करोड रुपे का प्रावदान था राष्ट्रिय बाम्बू मिशन में और दो साल ये मिशन चलने वाला था 14th Financial Commission के हिसाब से और ये साल में उसको एक्सेंशन दिया गया है महराष्ट्र में सन 2018 में 33 करोड 12,75,000 रुपे का प्रावदान किया गया था सन 2019 बीस में 38 करोड 59,85,000 का किया गया था और ये साल में इस Financial Year में 8 करोड रुपे का प्रावदान इस योजना के तहट किया गया है अब इसमें जो निजी शेत्र के उद्योग है उनके लिए 7 करोड 15,00,000 रुपे की सबशड़ी 2018 में मिलने थी और 49 उद्योग इसमें उद्योगों को लाब होने वाला था उन चालिस उद्योगों को और 2019 बीस में 40 उद्योगों को लाब मिलने वाला था और 9 करोट 75 लाख रुपे की सब्सड़ी मिलने वाली थी यानि कुल मिला के करीब करीब 35 करोट रुपे की लागत से यहाँ पर उद्योग खड़े होने वाले थे और ये जो मैं आपको 40 और 49 उद्योग यानि टोटल मिला के करीब पर 80 उद्योग जो आने वाले थे उसके अंदर दो उद्योग बायो एनर्जी एक्स्रेक्शन के भी थे दो एक्टिवेटेट कार्बन प्रोड़क्स के थे और दो इतनौल गैसी फायर के थे जो बांबू पर आधारित थे आपने कई बार हमारे जो मंत्री हैं गड़करी जी के नाम मुझ से यह सब चीज़े सुनी होंगी इतनौल बायो सीन जी वगड़ा तो हमें हाली में पता लगा कि राज्य सभा में श्री नारायन जी ने एक प्रश्ण किया था कि महाराष्ट्रा में दोजार अट्रह उनिस में टार्गेट पूरे बांबू मिशन के हुए की नहीं तो टार्गेट के बारे में ऐसा जवाब मिला कि पूरे टार्गेट दो हजार अठारा उनिस के महाराष्ट्रा बांबू डेवलप्मेंट बोड ने पूरे किये हैं लेकिन एक दूसरे एक सूचना अधिकार के अंतरगत महाराष्ट्रा बांबू डेवलप्मेंट बोड ने ऐसा बताया है कि उन्होंने एक भी उद्योग को कोई भी अर्थसाय नहीं किया है तो अब सवाल यह उठता है कि एक तरफ राज्यसवा में जवाब दिया जाता है कि पूरे टार्गेट हो गए हैं और जो फंड यूटि बुद के सुचना अधिकार में बोलता है कि हमने एक भी उद्योग को अर्थसाय नहीं किया है तो सवाल यह उठता है कि यह पैसा गया कहां यह पैसा जो इसकी जो चानबीन करना बहुत जरूरी है एक तो यह मुद्दा उद्योग का जो पैसा था वो पता नहीं लग रहा क कहां चला गया दूसरा क्या था कि इसमें बांबू लागवड की योजना थी तो बांबू लागवड में ऐसा था कि एक हेक्टर में 600 जो है आपके जाड या रोप या जिसको सैपलिंग बोलते हैं वो देने थे और एक लाबार्थी को पचास अजार रुपे तक का अनुद करना था उसके बाद उसके बिल देने थे बांबू बोड को और बांबू बोड को फिडिवेड द्वारा डाएक बेनिफेट ट्रांसफर द्वारा सबसीडिक का अमाउंट लाबार्थी के खाते में जमा करना था लेकिन हुआ ऐसा कि करीब करीब सवाद 4 क्रोड रुपे के पौधे 25 रुपे का एक पौधे के इसाब से बांबू बोर्ड ने खुदी खरीद लिया जो कि पूरी तरह से स्कीम के गाइडलाइन्स का वोईलेशन है और एक बहुत बड़ा ये धानली है